Good morning student, आप सब कैसे हैं? अच्छे हैं? गुड। तो आज हम सब जीके में जो है ना डायरेक्शंस के बारे में जानेंगे। सबसे पहले ये जानते हैं कि what is the spelling of direction and what is the meaning of direction. तो देखते हैं D I R E C T I O N S, क्या है? D I R E C T I O N S. Directions means क्या होता है? दिशाएं। और वही डायरेक्शन रहेगा तो दिशा। तो हम लोग किसके बारे में आज पढ़ेंगे? दिशा के बारे में। तो कितने होते हैं डायरेक्शंस? तो फोर होते हैं। कौन कौन से? ईस्ट, वेस्ट, नॉर्थ, साउथ। तो हम लोग देखते हैं, we all know that the sun rises in the east. आप सब जानते हैं या नहीं जानते हैं कि सूर्य जो है किस दिशा में उगता है? सूर्य जो सुबह मॉर्निंग के टाइम में निकलता है वो किधर से? तो वो पूरब से निकलता है। किस दिशा से? पूरब, जिसको हम इंग्लिश में क्या कहते हैं? ईस्ट। तो जब हम रात को सोते हैं तो हमें मॉर्निंग में जल्दी उठना चाहिए या लेट से उठना चाहिए? तो we always wake up early in the morning, हमें सुबह में जल्दी उठना चाहिए। And stand facing the sun, और सूर्य की तरफ अपना चेहरा करके खड़े होना चाहिए और सूर्य नमस्कार करना चाहिए। जब हम सूर्य की तरफ सुबह में खड़ा होते हैं तो हम देखते हैं कि सूर्य की जो किरणें आती है और जो हमारे शरीर पे पड़ती है वो हमें बहुत ही अच्छी लगती है, ठीक है। और सूर्य की धूप से हम क्या लेते हैं? सूर्य हमें सबसे पहले ये जानते हैं कि सूर्य से हम क्या प्राप्त करते हैं। तो दो चीज़ प्राप्त करते हैं, एक हीट और दूसरा लाइट। एक हीट और दूसरा लाइट। और सूर्य हमें <clears throat> ठीक है, हीट और लाइट हम प्राप्त करते हैं। You are facing the east, तो तुम्हारी फेस किस दिशा में होनी चाहिए? आपकी फेस ईस्ट के दिशा में। Lift both, both your hands at your side so that they are in line with your shoulders. अपने हाथ को जो है ना दोनों साइड क्या करना है? उठा लेना है। क्या करना है? उठा लेना है। किसके इक्वल में? तो शोल्डर्स के इक्वल में। तो शोल्डर्स मीन्स क्या होता है?
गुड, क्या होता है? कंधा। तो फिर देखते हैं the direction which your right hand points out is the south. तो आप देखेंगे जिस डायरेक्शन में आपका राइट हैंड जो है ना, मतलब आप राइट, राइट हैंड को अपने उठाए हैं, वो कौन सा डायरेक्शन है? साउथ है। कौन सा? South. The direction which your left hand points out in the north. और जिस डायरेक्शन में आप अपने लेफ्ट हैंड को उठाए हैं वो क्या है? नॉर्थ है। Your back is facing the west. और आपका शरीर का बैक पार्ट जो है ना वो वेस्ट की तरफ है। तो इसे यह पता चलता है कि हमारे शरीर का जो सामने वाला पार्ट्स है, जो हमारा मुंह है, वो किस दिशा में है? ईस्ट में है, जिधर से मॉर्निंग में सूर्य निकलता है। तो north, south, east and west are the four cardinal directions. तो हमने क्या जाना, इससे हमें क्या पता चलता है कि चार दिशाएं होती है, ईस्ट, वेस्ट, नॉर्थ, साउथ। अब हम कुछ इसमें स्पेलिंग देखते हैं जिसके मीनिंग आपको करने हैं। जैसे direction, D I R E C T I O N S, directions. फिर देखते हैं ऑल, ए डबल एल। फिर देखते हैं नो, के एन ओ डब्ल्यू। फिर देखते हैं राइज, आर आई एस ई। फिर देखते हैं wake up, W A K E U P, wake up. फिर early, E A R L Y. Morning, M O R N I N G. Stand, S T A N D. Both, B O T H. Line, L I N E. Soldiers, S H O U L D E R S. Point, P O I N T. तो मैंने जो जो वर्ड्स बोले हैं ना उसके मीनिंग करके फिर आपको सेंड करना है, ठीक है। तो अभी हमने डायरेक्शंस में क्या जाना कि कितने होते हैं डायरेक्शंस? फोर होते हैं। तो सूर्य क्या होता है? मॉर्निंग में ईस्ट की तरफ से निकलता है और सेट्स किस दिशा में होता है, किस डायरेक्शन में? तो वेस्ट में जाके सेट्स करता है। तो डूबता कब है? तो in evening, in the evening. और वेकअप कब होता है, मतलब सूर्य निकलता कब है? तो मॉर्निंग में। राइजेज कब होता है? तो मॉर्निंग में किस डायरेक्शन से? ईस्ट से। और सेट्स होता है वेस्ट डायरेक्शन से। कब होता है? तो इवनिंग में। तो इस तरह से हमने डायरेक्शंस जाना, ठीक है। फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye.